हमारी धरती पर कई ऐसी घटनाएं घटती रहती है जो हमारी सोच से भी परे हैं, लेकिन कुछ घटनाएं हमारे बीच ही घट जाती है जो हमें सोचने पे मजबूर कर देता है कि आखिर ये कैसे संभव हो सकता है। आज के ज़माने के महान वैज्ञानिक भी इन घटनाओं को सुलझाने में असमर्थ हो रहे हैं। विज्ञान के लिए भी ये बहुत बड़ी चुनौती बन चुकी है। भूत प्रेत और आत्माओं के बारे में आपकी क्या राय है? जी हाँ, मैं ऐसे ही भूत प्रेत और आत्माओं के घटनाओं के बारे में बात कर रहा हूँ जो आज भी एक रहस्य बना हुआ है। आपने ऐसे कई सारे वीडियो यूट्यूब में तो ज़रूर देखे होंगे, लेकिन मैं बता दूं उन सब वीडियो की सच होने की कोई पुष्टि नहीं मिली है। पर ऐसे कई सारे लोग हैं जो इन घटनाओं का सामना कर चुके हैं और कई सारे लोग इसे वास्तव में होने का दावा भी कर चुके हैं। तो दोस्तों तैयार हो जाइए, क्योंकि मैं इन्हीं लोगों में से कुछ लोगों के साथ घटी हुई घटनाओं को आपके कानों तक पहुँचाने जा रहा हूँ जो पहले किसी ने आप तक नहीं पहुँचाई होंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संजय दरनाल और मैं सुनाता हूँ कहानियाँ। तो आज की कहानी शुरू करने से पहले मैं आप सबको बताना चाहूँगा कि आज की कहानी एक सच्ची घटना पर आधारित है और कहानी का नाम है अनोखा प्यार मोहिनी। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं, ये उसी Mohini ki kahani है जो तीन साल पहले मर चुकी थी और इस कहानी को पेश किया है राकेश राव जी ने और ये भोपाल से है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी मोहिनी चैप्टर वन। चांदनी रात थी, बाहर सब कुछ साफ देखा जा सकता था। मैं उस रात रोज़ की तरह अपनी पढ़ाई पूरी करके बस सोने ही वाला था। इतने में ही टॉमी की ज़ोर ज़ोर से भौंकने की आवाज़ आ रही थी। वैसे टॉमी कभी बिना कारण भौंकता नहीं था, उसे कोई जानवर दिखाई दिया होगा। इतना सोच के मैं बिस्तर में लेट गया। ओहो, इसे क्या हो गया है आज? टॉमी चुप हो जा। उफ, ये कुत्ते भी ना कभी कभी अजीब ही हरकत करते हैं। कोई भूत देख लिया क्या? लगता है आज सोने नहीं देगा ये। टॉमी ने भौंकना छोड़ अब झपटना चालू कर दिया था, जैसे कोई अजीब सी चीज़ उसके सामने खड़ी हो। जंजीर की आवाज़ ज़ोर ज़ोर से गूंज रही थी, मानो वो उसे टूटाने की कोशिश कर रहा हो। मैं बाहर निकलने के लिए दरवाजे की तरफ बढ़ ही रहा था कि तभी एक अजीब सी आवाज़ मुझे सुनाई देती है, जैसे वो टॉमी को गुस्से से कुछ बोल रहा हो। जैसे ही मैं दरवाज़ा खोल के बाहर आया तो मैंने देखा, विश्वास कीजिए मेरे दिल की धड़कने की आवाज़ मेरे कानों में साफ सुनाई दे रही थी। मुझे अब ठंड से लगने लगी और मेरे रोंगटे अपने आप खड़े हो गए। मेरी सांसें भी बढ़ने लगी। मेरे आंखों के सामने से एक सफ़ेद रंग की चीज़ दौड़ती हुई चली गई। सबसे हैरान करने वाली बात तो ये थी, उसके पाँव ज़मीन पर नहीं थे। अब मुझे अपना सर हिलाने से भी डर लग रहा था। मैंने पूरी ताकत के साथ आवाज़ लगाई, मम्मी!
कहानी शुरू होती है झारखंड के एक छोटे से गांव से। उस गांव की सुंदरता तो मैं शब्द में बयान नहीं कर सकता, पर मैं इतना ज़रूर कह सकता हूँ कि अगर आप कभी वहाँ जाएंगे तो वहाँ की सुंदरता को आप मरते दम तक नहीं भुला पाओगे। वो गांव की हरियाली, वो गांव की नदियाँ, वो खिलते फूल, पंछियों की सुरीली आवाज़, मानो कि इस दुनिया से वो है ही नहीं। हाँ, और वहाँ के लोग भी बहुत शरीफ थे। उसी गांव में रहती थी एक मोहिनी नाम की सुंदर लड़की। उसकी सुंदरता को मानो कोई जवाब ही नहीं था। गांव का हर इंसान उसकी सुंदरता पर मोहित था। हाँ, मोहिनी एक गरीब घराने से ताल्लुक रखती थी। गरीब होने के बावजूद भी वो पढ़ाई में बहुत अच्छी थी। वो स्कूल में हमेशा फर्स्ट आती थी, इसलिए स्कूल में उसका काफ़ी नाम था। टीचर्स को उस पर पूरा भरोसा था और घर वालों को उस पर नाज। स्कूल का हर लड़का मोहिनी को चाहता था, ये तो जाहिर सी बात थी। और भाई साहब, आजकल के बच्चे में तो ये आम बात सी हो गई है, है ना? लेकिन मोहिनी को इन सब चीज़ों से कोई इंटरेस्ट नहीं था। वो अपना पूरा ध्यान पढ़ाई पे लगाती थी। काफ़ी समय बीत चुका था। अब मोहिनी सोलह साल की हो चुकी थी। जवान होने की वजह से वो और भी सुंदर दिखने लगी थी। उसे अब शर्म आने लगी थी। वो ज़्यादा लोगों से अब बात भी नहीं करती थी। गांव में एक केशव नाम का लड़का भी रहता था और वो गांव के ज़मींदार का बेटा था। केशव उम्र से सत्रह साल का था। वो अमीर घर से ताल्लुक़ रखता था क्योंकि उसके पिता जमींदार जो थे। केशव वैसे तो शरीफ ही था, लेकिन कुछ हरकतों के वजह से लोग उसे पसंद नहीं करते थे। लेकिन पसंद नापसंद से उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। केशव और मोहिनी एक ही स्कूल में पढ़ते थे। हालांकि केशव सीनियर था मोहिनी से। केशव अब मोहिनी को चाहने लगा था, लेकिन वो अपने प्यार का इजहार कभी कर नहीं पाया। हालांकि मोहिनी काफ़ी जवान हो गई थी। उसकी जवानी केशव को कुछ ज़्यादा ही भाने लगी थी। वो यही सोचता था कि मोहिनी को कैसे बताया जाए। तो आखिरकार एक दिन हिम्मत जुटा के केशव मोहिनी से बात कर ही लेता है। स्कूल का हाफ टाइम था और सारे बच्चे खेल रहे थे। मोहिनी चुपचाप देख रही थी। अकेला मौका देख केशव मोहिनी के सामने जाता है और बोलता है, केशव कैसी हो? मोहिनी, तुम कैसे हो? केशव, मैं ठीक हूँ, तुम खेली नहीं आज? मोहिनी, मेरी तबीयत थोड़ी बिगड़ी हुई है आज, वैसे तुम क्यों नहीं खेले आज? केशव, मेरा भी मूड खराब है इसलिए। मोहिनी, अच्छा वैसे तो तुम मुझसे कभी बात नहीं करते, फिर आज अचानक? केशव, नहीं ऐसी बात नहीं है, मैं तो हमेशा से तुमसे बात करना चाहता था लेकिन मेरी हिम्मत नहीं हुई। मोहिनी, मुझसे बात करने के लिए हिम्मत क्यों? केशव, क्योंकि तुम बहुत खूबसूरत हो इसीलिए। इतने में ही मोहिनी वहां से शर्मा के चली जाती है। अगले ही दिन केशव खत लिख के अपनी दोस्त के जरिए मोहिनी को अपनी दिल की बात बताने की ठान लेता है। रोज की तरह मोहिनी सुबह स्कूल चली जाती है। स्कूल पहुंचते ही कुछ ही समय बाद एक लड़का उसकी तरफ आता है और खत दे के चला जाता है। खत में सिर्फ पांच शब्द लिखे होते हैं, I love you Mohini from Keshab. Mohini के सर में मानो आसमान गिर पड़ा। उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था। उस दिन उसने किसी के साथ बात तक नहीं की। घर जाके बस वो सोचती रही, सोचती रही, सोचती रही। उसे रात को नींद भी नहीं आ रही थी। वो बस सोचती रही, सोचती रही। अगले ही दिन वो रोज की तरह स्कूल चली गई। उसके शक्ल पे मानो जैसे खामोशी सी छाई हुई थी। स्कूल पहुंचते ही कुछ ही समय बाद केशव उसके सामने आया। केशव, क्या हुआ मोहिनी, तुमने कुछ सोचा? मोहिनी, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है। केशव बोला, अरे इतनी सोचने की जरूरत क्या है, मैं कोई अनजान थोड़ी हूँ और ना कोई मैं आवारा हूँ। क्या तुम मुझे गुंडा समझ रही हो? मोहिनी बोली, नहीं नहीं, बात वो नहीं है। तुम एक अमीर घर के बेटे हो और मैं एक गरीब घर की लड़की। तुम्हारे घर वालों को पता चल जाएगा तो ना जाने वो क्या करेंगे। इतने में ही केशव बोला, मेरी घर की तुम फिक्र मत करो, बस तुम मुझे अपना जवाब दो, बाकी मैं सब संभाल लूंगा। मोहिनी बोली, मैं सोच के बताऊंगी केशव। इतना बोल के वो अपने क्लासरूम में चली गई, लेकिन उसका ध्यान क्लास में नहीं था। वो बस कुछ सोच रही थी, मानो उसे कोई जल्दी हल ढूंढ लेना था। शाम को जब छुट्टी हुई तो वो केशव के पास गई और बोली, केशव सुनो। इतने में ही केशव पीछे मुड़ा और बोला, हाँ बोलो, क्या हुआ? फिर मोहिनी ने कहा, सॉरी। इतना बोल के वो वहां से चली गई। केशव उसको आवाज लगाता रहा, लेकिन वो वापस नहीं मुड़ी। यहाँ मोहिनी को भी पसंद नहीं था केशव को सॉरी बोलना, लेकिन वो कर भी क्या सकती थी। उसे पता था अमीर लोग गरीबों पे कैसा सलूक करते हैं। उसने अपनी आंखों से देखा था। शायद केशव को ना कहने की वजह यही थी, लेकिन उसे ये भी पता था कि केशव ऐसा नहीं है, वरना वो मुझसे प्यार ही क्यों करता। अरे ये मैंने कोई गलती तो नहीं कर दी, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। मैंने केशव को समझने में कोई गलती तो नहीं कर दी। मोहिनी को लगने लगा उसने गलती कर दी है। अगले ही दिन वो स्कूल के लिए निकल पड़ी। सोच रही थी केशव से बात कर लूंगी, बेचारा बहुत दुखी होगा शायद। स्कूल पहुंचने के बाद उसने केशव से बात करने की कोशिश की, लेकिन केशव कहीं दिखाई नहीं दे रहा था। उसने चारों तरफ देखने की कोशिश की, यहाँ तक कि केशव के क्लासरूम में भी, लेकिन केशव कहीं नहीं था। मोहिनी को अब घबराहट से होने लगी थी कि केशव कोई अनर्थ तो नहीं कर बैठेगा। उसने केशव के दोस्तों से पूछा, केशव स्कूल क्यों नहीं आया? उसके दोस्तों ने खुद हैरानी जाहिर की। अब मोहिनी को एहसास हो चुका था कि केशव बहुत ही दुखी होगा। अगले दिन भी केशव के स्कूल ना आने पर मोहिनी ने उसे एक खत लिखा और उसके दोस्त के हाथों दे भेजा। अब खत पे क्या लिखा था ये तो मुझे नहीं पता, लेकिन अगले ही दिन केशव स्कूल आ चुका था। मोहिनी भी काफ़ी खुश थी उसके स्कूल वापस आ जाने से, या कहूँ दोनों बहुत खुश थे। हाफ टाइम में मोहिनी केशव के पास गई और बोली, तुम स्कूल क्यों नहीं आ रहे थे? इतने में ही केशव बोला, अब तुम्हारे बगैर मैं स्कूल नहीं आ पाऊंगा, मेरा पढ़ाई पे ध्यान नहीं रहेगा। तुम मेरे साथ हो तो सब कुछ मेरे साथ है, यही मुझे लगता है और यही सच है। मोहिनी बोली, कुछ समय तुम अकेले रह के तुम बिल्कुल पागल हो गए हो। केशव बोला, वो भी तुम्हारी मेहरबानी है, तुम्हारे बिना तो मैं पागल भी नहीं बन पाऊँ। मोहिनी जोर से हंसते हुए बोली, बातें बना तो कोई तुमसे सीखे। केशव बोला, I love you Mohini, I really love you, मैं सच में तुम्हें बहुत प्यार करता हूँ। मोहिनी शर्माते हुए नजर चुराते हुए बोली, I love you too Keshav. बस इतना बोल के मोहिनी दौड़ के वापस चली गई। और अब ऐसे शुरू होती है मोहिनी और केशव की प्रेम कहानी। दिन बीतता चला गया, दोनों का प्यार बढ़ता चला गया। कभी नजरें मिलाते तो कभी नजरें चुराते, कभी एक दूसरे से झगड़ते, कभी एक दूसरे को समझाते। अब भाई लोग, मोहिनी, केशव और झारखंड के इस प्यारे भरे गांव से मैं आप लोगों को कहीं दूर लेके जा रहा हूँ। घबराइए नहीं, हम ज़्यादा दूर नहीं जाएंगे, क्योंकि मुझे आप लोगों को किसी से मिलाना है। जी हाँ, जिसके बगैर ये कहानी अधूरी है, लेकिन हम जल्द ही लौटेंगे। आकाश एक होनहार, शातिर, टैलेंटेड, स्मार्ट और एक हैंडसम लड़का था। इतनी तारीफ तो कम ही पड़ जाएगी भाई साहब, आगे आपको खुद मालूम पड़ जाएगा। उसकी उम्र लगभग सत्रह साल की थी। वो खेल कूद और पढ़ाई में हमेशा फर्स्ट आता था। उसने खेल कूद में काफ़ी सारे मेडल भी जीते थे। लड़कियां पटाना तो उसके बाएं हाथ का खेल था, लड़कियां भी उस पर फिदा थी। लेकिन हैरान करने वाली बात तो ये थी कि उसकी कोई गर्लफ्रेंड नहीं थी। काफ़ी सारे दोस्तों ने उसे पूछा तो उसने ये बताया कि उसे अपनी पसंद की कोई मिली ही नहीं है। आकाश एक फौजी का बेटा था। वो फौजियों के साथ ही रहकर पला बड़ा था। शायद यही वजह थी कि वो काफ़ी बहादुर था। वो बातें भी बिल्कुल फौजियों जैसा करता था। उसे गुस्सा भी काफ़ी ज़्यादा आता था। उन दिनों वो अपनी फैमिली के साथ जम्मू कश्मीर में आर्मी फैमिली क्वार्टर में रह रहा था। फिर एक दिन डिनर के टाइम पापा उसे बोलते हैं, बेटा पढ़ाई कैसी चल रही है तुम्हारी? आकाश बोला, हाँ पापा अच्छी चल रही है। पापा बोले, हम्म, मन लगा के पढ़ाई करना। इतने में ही बहन ताना मार के बोलती है, मन कहाँ लगता है मुझे मालूम है। आकाश बोला, चुप कर, ज़्यादा बोलेगी ना तो सर फोड़ दूंगा तेरा। बहन, हाँ वैसे भी तो तू सर फोड़ने में माहिर है, है ना? पापा बोले, ओहो बस करो तुम दोनों, हमेशा झगड़ते रहते हो। इतने में ही माँ ने बोला, कुत्ते बिल्ले भी शायद मिल के रहे हैं कुछ समय तक, तुम दोनों का तो रोज का नाटक है। थोड़ा खाना और लगा दूं आकाश बेटा? बहन बोली, हाँ हाँ खिलाओ खिलाओ, आपके प्यार की वजह से ये बिगड़ रहा है। आकाश बोला, माँ ये जलती है मुझसे, तेरा ना मैं बाल नोच लूंगा अभी। बहन आकाश की तरफ उंगली दिखाती है। पापा बोले, अब मेरी पोस्टिंग भी जल्दी होने वाली है। इतने में ही आकाश बोला, कहाँ पे होगी पापा? मैं तो आपके पोस्टिंग से तंग आ गया हूँ। कभी कभी तो मैं सोचता हूँ घर जाके दादा दादी के साथ ही रहूँ। इतने में ही पापा बोले, क्या करूँ, हमारी आधी ज़िंदगी तो ऐसे ही चली जाती है, कभी यहाँ तो कभी वहाँ। अब तो आदत सी हो गई है। सच कहूँ तो मैं बहुत खुश हूँ जो मुझे देश की सेवा करने का मौका मिला है, जो हर किसी को नहीं मिलता। इससे पहले कि उसके पापा कुछ और बोले, आकाश इमोशनल हो जाता है और अपने पापा को ज़ोर से हक कर लेता है और वो बोलता है, मुझे आप पे गर्व है पापा, I love you so much. तो दोस्तों चलिए हम आगे बढ़ते हैं अब मोहिनी और केशव की तरफ। जी हाँ, मैंने आपसे वादा किया था कि हम जल्दी लौटेंगे और वैसे मैं वादे का पक्का हूँ, मेरे वादे कभी नहीं टूटते। इधर मोहिनी और केशव प्यार भरी ज़िंदगी जी रहे थे, सब कुछ ठीक चल रहा था, दोनों बहुत खुश थे। लेकिन मैंने एक कहावत सुनी थी कि इंसान की ज़्यादा खुशी भगवान से भी देखी नहीं जाती, और ऐसा ही हुआ मोहिनी और केशव के बीच में। गांव में धीरे धीरे मोहिनी और केशव की चर्चा होने लगी थी। दो चार लोग एक साथ होते तो ताज़ा खबर मोहिनी और केशव की होती थी। अब गांव के मोहल्ले की बात तो मैं नहीं करूंगा, वो सब तो आपको पता ही होगा। अब धीरे धीरे बात जमींदार के कानों में पहुंच जाती है। इधर जमींदार गुस्से से पागल हो जाता है। उस समय जमींदार जमींदार नहीं था, वो बस एक आग का बबला बन गया था। उसे जमींदार होने का घमंड तो था ही और साथ में गांव के सबसे अमीर होने का गुरूर भी। मेरा बेटा और वो गरीब लड़की, छी लानत है। वो इतना सोच ही रहा था कि वहाँ केशव पहुंच जाता है। अपने पिता की लाल आंखें और हालत देखकर वो सब कुछ समझ जाता है। इतने में केशव बोला, क्या बात है बाबूजी? इतना बोला ही था कि बाबूजी ने जोर से एक चाटा जोड़ दिया और बाबूजी बोले, नाक कटवा दी तूने हमारी, आखिर गांव में क्या इज्जत रह जाएगी हमारी, जीते जी मार दिया है तूने हमको, तुझे और कोई लड़की नहीं मिली जो तू वो गरीब लड़की के पीछे पड़ गया। हे भगवान, ये सब सुनने से पहले मैं मर क्यों नहीं गया। बाबूजी के आगे केशव की ज़्यादा कुछ नहीं चली, फिर भी वो हिम्मत जुटा के बोलता है, वो एक अच्छी लड़की है बाबूजी, उसमें वो हर गुण मौजूद है जो एक लड़की में होने चाहिए, क्या बुराई है उसमें। बाबूजी बोले, अब तू सिखाएगा मुझे लड़के के गुण? हम्म, अरे अच्छे गुण वाली लड़की प्यार व्यार नहीं करती। उतने में केशव बोला, लेकिन बाबूजी हम एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं और हम एक साथ जीवन बिताना चाहते हैं। इतने में बाबूजी बोले, तू अब यहाँ नहीं रहेगा, आज ही तुम्हारे चाचा से बात करके तुम्हें मैं दिल्ली भेज दूंगा, अब तुम वहीं अपनी पढ़ाई पूरी करना। केशव इतने में रोने लगा और केशव बोला, बाबूजी मैं नहीं जाऊंगा। और इतने में ही बाबूजी वहां से चले गए। अब यह मामला मोहिनी के भी घर तक पहुंच गया था। उसे भी अपने बाप की डांट पड़ रही थी और मोहिनी चुपचाप सुन रही थी। मामला यहीं शांत नहीं हुआ। अब जमींदार उनके घर पहुंच चुका था और उसने जोर जोर से डांट लगाना शुरू कर दिया था। मोहिनी के बाप को भी उसने बहुत भला बुरा कहा, यहाँ तक कि केशव को अमीर घर का देख उसे फंसाने की बात भी कही। ये सब सुन के मानो मोहिनी के पाँव तले जमीन खिसक गई हो और वो दौड़ के अपने कमरे में चली गई और वो दरवाज़ा बंद करके फूट फूट के रोने लगी। फिर जमींदार वहीं से चला जाता है। मोहिनी के माँ बाप मोहिनी को आवाज़ लगाते हैं, पर मोहिनी की तरफ से कोई आवाज़ नहीं आती है, बस उसके रोने की आवाज़ आ रही थी। काफ़ी समय तक आवाज़ लगाने और दरवाज़ा खटखटाने से अंदर से एक आवाज़ आती है, कृपया करके मुझे अकेला छोड़ दीजिए आप लोग। उधर केशव के पिताजी केशव को दिल्ली भेजने की तैयारी शुरू कर देते हैं। अब केशव के पास कोई रास्ता नहीं बचा था जिससे कि वो अपने बाबूजी को मना सके। वो अब तक थक चुका था। अब मोहिनी से मिलना तो दूर, बात करने का भी रास्ता नहीं बचा था। ऐसी कई सारी बातें थी जो उसे मोहिनी से कहनी थी। अब वो बेचारा मन ही मन में रो रहा था। उसे आज मोहिनी के साथ बिताए हुए हर पल याद आ रहे थे। आज वो दुनिया में पहली बार अकेला महसूस कर रहा था। उसे किसी की आवाज़ सुनाई नहीं दे रही थी, कोई नज़र नहीं आ रहा था, मानो कि शरीर की कोई भी हरकत उसे महसूस नहीं हो रही हो। कुछ ही समय बाद जब ट्रेन की सीटें ज़ोरों से कुछ पल आवाज़ देती है तो उसे होश आ जाता है। उसकी आंखें आंसुओं से भर जाती है, मानो ज़िंदगी में पहली बार वो रो रहा था। वो चुपचाप अपनी माँ की तरफ देख रहा था और वो ट्रेन की रफ्तार बढ़ रही है। माँ को शायद कुछ बोलना चाहता था केशव, लेकिन नहीं बोल पाया। उसे ऐसी हालत में देख उसकी माँ की भी आंखें नम हो गई थी। अब बस ट्रेन धीरे धीरे चल रही थी और केशव मोहिनी से दूर हो रहा था। उधर मोहिनी के घर में काफ़ी लोग इकट्ठा हो चुके थे। कुछ लोग मोहिनी को समझा रहे थे और कमरे से बाहर आने को कह रहे थे और कुछ लोग कह रहे थे, क्या होगा इस लड़की का, क्या मुंह दिखाएगी गांव में, कौन करेगा इससे शादी, मैं तो ऐसी लड़की को कभी अपनी बीवी नहीं बनाऊंगा। अब तक काफ़ी घंटे बीत चुके थे और अंदर से कोई आवाज़ नहीं आ रही थी। इधर मोहिनी के माँ बाप को घबराहट सी होने लगी थी। तभी कुछ लोगों की मदद से वो दरवाज़ा खोल लेते हैं, लेकिन तब तक काफ़ी देर हो चुकी थी। मोहिनी अब इस दुनिया से बहुत दूर जा चुकी थी। तो दोस्तों, अगले एपिसोड में हम जानेंगे कि कैसे आकाश के साथ रहस्यमय घटनाएं घटती है और क्या आकाश उन घटनाओं का सामना कर पाएगा। जानने के लिए जुड़े रहें हमारे चैनल के साथ। कहानी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और साथ ही लाइक और सब्सक्राइब भी करें। और दोस्तों, हम आगे और भी मज़ेदार कहानियाँ आप लोगों के बीच पेश करने वाले हैं, जिसके लिए हमें आप लोगों का प्यार और सहयोग की ज़रूरत है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकन को भी ऑन कर दें ताकि हमारी कहानियाँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। नमस्कार।